अस्सलामु आलेकुम, मैं हूँ आपका होश्ट मुहम्मद इम्रान और आप देख रहे हैं इलम के मोती दोस्तों चाहें इनसान ने इलम और साइंस में जितनी भी तरक्की कर ली है मगर फिर भी दुनिया में बहुत से राज ऐसे भी हैं जिनने इनसान अब तक सुलजा नहीं पाया और आज हम जानेंगे दुनिया के साथ ऐसे ही सबसे बड़े राजों के बारे में जिनने अकले इंसानी हल नहीं कर पाई दुनिया की साथ खतरनाक और पुरी स्रार जगों के बारे में जो अपने आप में पहेली से कम नहीं टॉप 7 Most Mysterious Places की लिस्ट में नमबर 7 पर है पोविगलिया आइलेंट इटली का पोविगलिया आइलेंट देखने में ही देश्यतनाक लगता है क्योंके यहां इंसान नहीं यहां बदरोहे बसती है इस आइलेंट ने आज तक 1,60,000 लोगों की जान ली है इस आइलेंट पर जाने वाले ज्यादा तर लोग अपनी जान से हाथ दो बैटे और जो जिन्दा वापिस बचकर आए उन्होंने अपने साथ आने वाले अजीबो गरीब वाकियाद के बारे में लोगों को बताया कहा जाता है कि इस आइलेंट पर बहुत साल पहले ला इलाज और खतरनाक मर्ज में मुबतला लोगों को लाया जाता था ताके इनकी बिमारी आम लोगों में ना पहल सके के डॉक्टर्स नर्सों और मरीजों के साथ यहां पुरी सरार वाक्यात रोनमा होने लगे उन्हें खौफ़नाक चीजें दिखाई देने लगी इसके बाद भी इटली की हकूमत ने यह जगा बसाने की कोशिश की मगर जो भी यहां रहा वो कुछ दिन बाद ही यहां से भाग इस रास्ते परदा उठाने के लिए बहुत से लोग इस आईलेंड पर गए मगर उनमें से ज्यादा तर वापिस लोट कर ना आए अब इटली की हकूमत ने इस आईलेंड पर आम लोगों के जाने पर पबंदी लगा दी है स्कॉटलैंड का ये ब्रिज भी दुनिया के अनसुल जराजों में से एक है इस ब्रिज को डॉक सुसाइट ब्रिज भी कहा जाता है क्योंकि इस ब्रिज से गुजरने वाले ज्यादा तर कुट्टे इस प्रिज से चलांग लगा कर सुसाइट कर लेते हैं अब तक क्या दादुशमार के मताबिक इस ब्रिज से अब तक 600 कुट्टे चलांग लगा चुके हैं जिन में से ज्यादा तर मर चुके हैं इसलिए यहां की गॉर्मिट ने इन हाथ साथ की बढ़ती तदाद को देखते हुए यहां एक बोर्ड लगाया है जिसके उपर लिखा है इस प्रिज से गुजरते हुए अपने कुट्टों को संभाल कर रखी यहां ऐसी कौन सी शेतानी ताकत है जो कुट्टों को सुसाइट करने पर मजबूर करती है यह बात अभी तक एक पहेली बनी है जिसका कोई भी ठोस जवाब नहीं दे पाया नमबर फाइफ एरिया 51 युनाइटि स्टेट अमरीका की रिहासत निवार्डा में मुझूद एक वीरान और पूरी स्रार इलाका जिसे एरिया 51 और अमेरिकन एलियन हाईवे का नाम भी दिया गया है एक ऐसा इलाका जहां आम आदमी को देखते ही गोली मारती जाती है जिस सवाल ऐसे हैं जिसका सही जवाब किसी के पास नहीं कहा जाता है कि अमरीका ने एरिया 51 को यूएफो के लिए रिसर्च बेस बना रखा है यूएफो यानि एलियन्स और उनकी तकनीक पर रिसर्च अगर ये बात सच है तो क्या सच में एलियन्स होते हैं या पिर ये 51 के मतलिक हाकाइक लोगों के सामने लाएंगी मगर वो जीत न सकी और डौनर्ट ट्रमप अमरीका का सदर बन गया और ये राज राज ही रहा साओध अमरीका में मुझूद दुनिया का सबसे वीरान और खुश सहरा ये मिदान इनका और नासका वैली के दरम्यान वाक्य है यहां मुझूद नासका लाइंस के नाम से मशूर अजीबो गरीब जियोमेटिकल डिजाइन जिनको तकरीबन हजारों साल पहले बनाया गया था लेकिन हजारों साल बाद भी नासरफ इनका वजूद बरकरार है बलके इन लकीरों से बनी हर शकल किसी पूरी सरार कोड को जाहिर करती है इन लाइंस को एक खास बलंदी से देखा जाए तो लगता है कि ये कोई मामूली लाइंस नहीं बलके ये आपस में मिलका डिजाइन और जियोमेटिकल फीगर बनाती है ये डिजाइन्स मुखटली परिंतों जानवरों इनसानुमा किसी मखलूग के हैं ये लाइंस मीलो लंबी हैं और हैरत अंगेस थोर पर सीधी हैं इनमें बाज डिजाइन्स तकरीबन हजार फीट के बराबर है और इन सब डिजाइन्स का तालुक सितारों के इल्म से जुड और इतने बड़े डिजाइन्स बनाने का मकसद क्या रहा होगा? क्या ये इनसानों ने बनाए थे या किसी और मखलूक ने? ये सब सवाल आज भी अन्सुलजे राजों में से एक हैं साइंस्दानों ने इन लाइन्स में इलेक्रिसिटी कंड़क्शन को जब ना पा तो वो हैरान रहके क्योंके इन लाइन्स पर इलेक्रिसिटी कंड़क्शन आठ हाजार गुना ज़्यादा थी जिससे साइंस्दानों ने ये नतीजा निकाला कि इन लाइन्स के नीचे जमीन में जरूर कुछ पूरी सरार चीज मुझूद है जिसके बारे में कोच जारी है आज से तकरीबन 4,000 साल पहले बनाएगे ये एहराम आज भी एक अंसुल जी पहली है पिरामिट्स ओफ इजिप्ट को बहुत सालों से स्टड़ी किया जा रहा है हर टेकनॉलजी से इनने समझने की कोशिश की जा रही है बगर जब भी एक सवाल का जवाब मिलता है तो दस सवाल और पैदा हो जाते है इन पिरामिट्स का असमान के स्टारों से अलाइनमेंट पिरामिट्स के अंदर का टंप्रेचर 20 डिग्री होना सबसे बड़ा सवाल इन पिरामिट्स को उन्होंने बनाया कैसे होका इन पिरामिट्स में इस्तमाल होने वाले ब्लॉक्स का वजन तकरीबन 27,000 से 70,000 किलो तक नोट किया गया है सवाल ये पैदा होता है कि उन्होंने इतने भारी पत्थर जोड़े कैसे होंगे माहिरین असारे कदीमा को इन एहरामों की दिवारों पर हेलिकॉप्टर, जहाज टेंक और गाड़ी वगरा के तस्वीरें भी मिली है जो आज भी खुद में एक सवालिया निशान है कि वो इन सब चीजों के बारे में इतने हजारों साल पहले कैसे जानते होंगे ये और ऐसे और बहुत से सवाल जिनका साइंस के पास भी कोई ठोस जवाब नहीं और उस पर इन पिरामिट्स की मनहुसिया से मारे जाने वाले लोग इन पिरामिट्स को और भी पूरी स्रार बनाते है कोई इने मिस्रियों की जदीड टेकनोलोजी से वाक्षित कहता है तो कोई इने एलियंस की कारी गरी और कोई इने शेतान की अमाज़ का दुनिया का सबसे मिस्टीरियस प्लेस बर्मूदा ट्राइंगल का कुल रखबा 11,4,000,00 किलो मीटर है इसका शमाली सिरा जजाइर बर्मूदा और जनूम मश्रकी सिरा पोर्टोरीको और जनूम मगर्बी सिरा मियामी यानि फलोरीडा में है फलोरीडा के माइनी इस खुदा का शहर जिसका इंतजार किया जा रहा है बर्मूदा ट्राइंगल समंदर का वो हिस्सा है जहां हजारों इनसान और सैंकडों जहाज गाइब हो चुके हैं जिनका आज तक पता नहीं चल सका ये सवाल आज भी मुझूद है कि इस इलाके में पानी की गहराईयों में पानी के उपर और इसकी फिजाओं में ऐसी कौन सी चीज़ है कौन सी पूरिसराड ताकत है जिसकी तश्री अकले इंसानी सेटालाइट के इस दोर में भी नहीं कर पा रही बर्मूदा ट्राइंगल की हदूद में आते ही बहरी जहाजों और फिजाम में उडने वाले तियारों का दुनिया से राब्ता तूट जाता है और फिर उनका मलबा तक नहीं मिलता बर्मूदा ट्राइंगल को कोई शेतान का घर कहता है तो कोई मकनाती सी कशिश अलमुक्तसर बर्मूदा ट्राइंगल में एक नहीं हजारों वाकियात हो चुके हैं अगर आप चाहते हैं मैं इस पर अलग से वीडियो बनाऊं तो कमेंट स्पोक्स में बताए नमबर वन ड्रेगन ट्राइंगल ड्रेगन ट्राइंगल बर्मूदा ट्राइंगल के बिल्कुल ओपोजिट ड्रेक्शन में मुझूद है पैसिफिक उशन में मुझूद ड्रेगन ट्राइंगल जापान और फल्पाइन के दर्मियान में मुझूद है इसका कुल रखबा 5000 सक वायर फीट है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ड्रैगन ट्राइंगल में बर्मूदा ट्राइंगल से ज्यादा हाथ साथ हो चुके हैं और ज्यादा मौत हो चुकी है वो अलग बात कि ड्रैगन ट्राइंगल को बर्मूदा ट्राइंगल की तरह ज्यादा हाइलाइट नहीं किया गया यहां बहुत से समंदरी और हवाई जहाज गाइप हो चुके हैं चीन के लोगों ने इसका नाम ड्रैगन ट्राइंगल रखा है उनका मानना है कि यहां समंदर के इस हिस्से में बड़े बड़े ड्रेगन्स रहते हैं जो इन जहाजों को समंदर में खैंच कर अपना शिकार बना लेते हैं जबकि जापानी लोगों का मानना है कि यह हिस्सा शेतान का घर है वो इसे डैविल से ही कहते हैं कुछ लोगों का मानना है कि यहां मैगनेटिक फील्ट काफी असरदार है जो इन जहाजों को अपनी तरफ खेंचती है तो कुछ लोगों का मानना है यहां वोलकैनों मुझूद है आज इतनी मोडरन टेकनोलजी होने के वावजूद भी इनसान बर्मूदा ट्राइंगल और ड्रैगन ट्राइंगल के पीछे मुझूद असल हाकाइक के बारे में नहीं जान सका तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कमर्स बोक्स में मुझे ज़रूर बताएगा और आप किस टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं वो अभी बताएग वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए का मज़ीद वीडियो के लिए मेरा चैनल इलम के मोती सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो बहासानी मिलती रहें वीडियो देखने का शुक्रिया